किसान भाइयों नमस्कार, एक बार फिर से हम आपके सामने हाजिर है एक बहुत ही ज्ञानवर्धक जानकारी लेकर हल्दी और नमक के प्रयोग के बारे में। चाहे आप किसी भी मछली का पालन करते हो, हल्दी और नमक का प्रयोग अगर आप करेंगे तो न सिर्फ आपकी मछलियाँ ठंडी में मरने से बचेंगी, बीमारियों से बचेंगी, साथ में उनका ग्रोथ भी अच्छा आएगा। आज के इस वीडियो में आपको हम हल्दी और नमक के फ़ायदों के साथ साथ कितना प्रयोग करना है, कितनी मात्रा में प्रयोग करना है, कब प्रयोग करना है और प्रयोग करने का सही तरीका क्या होता है। दोस्तों, हल्दी और नमक बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ होती है मछली पालन में, लेकिन इसकी सही मात्रा का हमें पता होना चाहिए और तालाब में डालने का सही तरीके के बारे में हमें पता होना चाहिए। जैसे कि ठंडी की शुरुआत अब लगभग हो ही चुकी है, तो अगर अभी के टाइम में हल्दी और नमक का प्रयोग आप अपने तालाब में करवा देते हैं तो आने वाले जो तीन महीने ठंडी के पड़ने वाली है उसमें आपकी मछलियों का ग्रोथ तो बढ़ेगा ही और साथ में कोई भी रोग मछलियों में नहीं लगेगा। हल्दी और नमक से तालाब के जितने भी जीवाणु होते हैं जो मछलियों के लिए ख़तरनाक है, कीड़े मकोड़े होते हैं, वो सब नष्ट हो जाते हैं। ऐसी कोई भी चीज़ जो मछलियों के लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है पानी के अंदर, वो नष्ट हो जाते हैं। ठंडी में हल्दी नमक का प्रयोग आप रो, रोहू कतला के लिए कर सकते हैं, ग्रास कार्प कॉमन कार्प है, सिल्वर कार्प है, बिगहेड है, या आपके तालाब में सिंगी, देसी मांगुर, पंगास है, रूपचंदा है, कोई भी मछली है, लेकिन सही मात्रा आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले हम बता देना चाहते हैं कि किसी भी प्रकार का मछली का बच्चा किसी किसान भाई को चाहिए, दिए हुए नंबर पर कॉल करके आप अपने नज़दीकी बड़े वाले रेलवे जंक्शन तक बच्चा मंगवा सकते हैं। और हर किसान को हल्दी और नमक का प्रयोग करना चाहिए। एक सप्ताह पहले मैंने वीडियो में बताया था कि गुड़ का प्रयोग करना है, तो बहुत सारे किसान भाइयों ने इस बात को माना है और गुड़ का प्रयोग कर रहे हैं। तो गुड़ का प्रयोग भी आप कर सकते हैं। गुड़ के प्रयोग के भी बहुत सारे फ़ायदे हैं तालाब में। आज हल्दी और नमक के ऊपर बात करते हैं। किसी किसान भाई को मछली का बच्चा चाहिए होगा या मछलियों के लिए ग्रोथ बढ़ाने वाली दवाई चाहिए होगा, चाहे प्लैंकटन बनाने वाला दवा चाहिए, हाइपर ग्रोथ चाहिए। हाइपर ग्रोथ तीन के जी लेने पर एक के जी फ्री दिया जाता है। ये ऑफ़र इसी ठंडी भर है। दिए हुए नंबर पर कॉल करके तीन हाइपर ग्रोथ का ऑर्डर कीजिएगा तो एक हाइपर ग्रोथ हम अपने तरफ से आपको फ्री देते हैं। तो जिन किसान भाइयों को दवाई चाहिए मछली का ग्रोथ बढ़ाने के लिए या बच्चा चाहिए, आप दिए हुए नंबर पर कॉल करके बच्चे और मेडिसिन आप मंगवा सकते हैं। सबसे पहले हम हल्दी के बारे में आपको जानकारी दें तो मछली पालन में हल्दी और नमक का बहुत ही बड़ा योगदान है। सबसे पहले हल्दी की बात करें तो मछलियों के स्वास्थ्य के लिए हल्दी बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं। हल्दी मछलियों के पाचन तंत्र को भी मजबूत करता है। दोस्तों, हल्दी मछलियों के त्वचा के लिए भी बहुत ही स्वस्थ होता है।
हल्दी की मात्रा हमें कितना देना है, ये भोजन के रूप में जब आप हल्दी को अपने तालाब में देंगे तो उसमें एक किलोग्राम मछली पे आपको एक से दो ग्राम हल्दी का प्रयोग प्रतिदिन करना है। हल्दी को मछली के भोजन में भी मिलाकर दे सकते हैं, इससे डायरेक्ट वो इनटेक करेगी, खाएगी और उसका ग्रोथ भी बढ़ेगा, साथ में कोई भी रोग नहीं होगा। हल्दी से रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ता है, तालाब का पानी भी साफ़ होता है, मछलियों का त्वचा भी साफ़ होता है, इससे कोई भी रोग उन्हें नहीं लगता है। दूसरा, डायरेक्ट अगर हम हल्दी का प्रयोग तालाब में करते हैं तो आप आठ से दस किलो हल्दी एक एकड़ के तालाब में डाल सकते हैं। हल्दी को अच्छे से आप घोल लेंगे, हल्दी के साथ आप चूना भी मिला सकते हैं, नमक भी मिला सकते हैं और उसका आठ से दस के जी आप एक एकड़ में प्रयोग कर सकते हैं। नमक के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। नमक के हम फ़ायदे की बात करें तो नमक मछलियों के स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। नमक मछलियों के पाचन तंत्र को भी मजबूत करता है और नमक में मछलियों को त्वचा को स्वस्थ रखने में काफ़ी फ़ायदेमंद है। दोस्तों, नमक जो होता है वो मछलियों के तनाव को भी कम करता है, जिससे मछलियाँ अच्छे से भोजन उठा पाती है। नमक की मात्रा अगर हम भोजन के रूप में नमक का इस्तेमाल करें तो प्रतिदिन एक किलो ग्राम मछली के वज़न का एक से दो ग्राम आपको देना है। अगर एक किलोग्राम मछली है तो उसे एक से दो ग्राम आपको प्रतिदिन देना है। दोस्तों, हल्दी और नमक की मात्रा मछलियों की उम्र, आकार और प्रजाति के अनुसार सुनिश्चित करना है। जैसे कि रोहू कतला को नमक आप देंगे तो आठ से दस किलो नमक और पंगास को जब नमक देंगे तो चार से पाँच किलो एक एकड़ में और कार्प्स को नमक देंगे तो उसे आप बारह से तेरह किलो, चौदह किलो तक भी नमक दे सकते हैं। कार्प्स की हम बात करें जैसे ग्रास कार्प, कॉमन कार्प और सिल्वर कार्प। कैटफिश को कम नमक देना है, सिंगी को एकदम कम नमक देना है। फीड में मिलाकर देंगे मछलियों का डाइजेस्टिव सिस्टम, पाचन तंत्र और रोग प्रतिरोधक क्षमता, इम्यूनिटी सिस्टम अच्छा रहेगा। मछलियाँ भोजन ठंडी भर करते रहेगी, तनाव से मुक्त रहेगी, तालाब का पानी का सफाई होगा। तो भोजन के रूप में भी आप दे सकते हैं और डायरेक्ट दे सकते हैं। तो इस प्रकार से आप हल्दी और नमक का प्रयोग कर सकते हैं। पानी में घोल कर हल्दी और नमक दोनों को साथ में आप डाल सकते हैं या नमक को अलग और हल्दी को अलग करके भी डाल सकते हैं, जिससे मछलियों का अच्छा ग्रोथ आएगा। अब बहुत सारे किसान ऐसा करते हैं कि एक ही जगह पर सारी चीज़ डलवा देते हैं। चाहे आप गोबर डालने की बात हो तो एक ही जगह पर डलवा देते हैं, गुड़ डालने की बात हो तो एक ही जगह पर डलवा देते हैं, या नमक डालने की बात हो तो एक ही जगह पर, हल्दी एक ही जगह पर। एक जगह डलवाने से कुछ नहीं होता है। आपको अंदर तालाब में घुसकर या किसी लेबर के माध्यम से पतला कर कर के चारों ओर छिड़काव करना पड़ेगा, पूरे पानी में घुल जाना चाहिए। ऊपर से आप ताज़ा पानी चला दीजिए जिससे घुल जाए अच्छे से तालाब में। और मछलियाँ जब इधर से उधर घूमेंगी, राउंड करेंगी, आपके जाने पर हलचल करेंगी, तो हल्दी नमक पानी में, चूना पानी में अच्छा से घुल जाएगा और उनके शरीर पर भी जाएगा तो बहुत अच्छा फ़ायदा करेगा। दूसरा है भोजन में मिलाकर दे सकते हैं। तो सरसों की खली देते हैं, उसमें भी पचास ग्राम नमक मिला दीजिए, बीस पच्चीस ग्राम हल्दी मिला दीजिए, ये सब आप कर सकते हैं। तो इससे प्रतिदिन भी दे सकते हैं और महीने में एक बार दीजिएगा तो ठंडी पर कोई दिक्कत नहीं आएगा, साथ में मछलियाँ भोजन भी करेगी और बढ़ेगी भी। तो हल्दी और नमक का इस्तेमाल इसी प्रकार से आप कीजिए और साथ में ताज़ा पानी तालाब में ठंडी के दिनों में डालना है। किसी भी किसान को किसी भी प्रकार का मछली का बच्चा चाहिए होगा, ग्रोथ बढ़ाने वाली हाइपर ग्रोथ दवा या mineral mixture, yeast powder, fermentation के लिए गोबर के साथ, जिससे तालाब का पानी हरा हो, चाहिए होगा, दिए हुए नंबर पर कॉल करके मंगवा सकते हैं। बहुत सारे किसान प्रतिदिन मंगवा रहे हैं। हम पोस्ट ऑफिस के माध्यम से दवाई घर तक भिजवाते हैं।